नमस्कार दोस्तों, सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल संजीवनी टेक को और दबाइए इस बेल आइकॉन को हमारे लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
नमस्कार सभी ईपीएफओ सब्सक्राइबर का आज के इस वीडियो में स्वागत है। आज के इस वीडियो में लोकसभा में ईपीएफओ में निवेश के घोटाले के संदर्भ में नौ दिसंबर दो हज़ार उन्नीस को आंतरिक प्रश्न संख्या तीन हजार चार सौ तिरालीस के जरिए श्री सैयद इम्तियाज जलील जी द्वारा श्रम और रोजगार मंत्री जी से जो सवाल पूछे गए हैं, तो इन सवालों के जवाब में श्रम और रोजगार राज्य मंत्री श्री संतोष कुमार गंगवार जी द्वारा जो जवाब दिए गए हैं, तो उसी के बारे में अभी हम इस वीडियो में जानकारी लेने वाले हैं। तो आप इस वीडियो के साथ अंत तक बने रहिए ताकि ये जो इम्पोर्टेंट अपडेट ईपीएफओ के निवेश के संदर्भ में लोकसभा से आया है तो इसके बारे में आप सभी को पता चल सके। और इसी तरह के अपडेट जानने के लिए अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो वीडियो के नीचे जो रेड कलर का बटन है उसे प्रेस करके आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और उसके बाद जो बेल का बटन आएगा उसे भी आप प्रेस कर दीजिए ताकि भविष्य में जो भी अपडेट आए तो आपसे किसी भी तरह से मिस ना हो सके। तो चलिए, लोकसभा में नौ दिसंबर दो हज़ार उन्नीस को ईपीएफओ में निवेश के घोटाले के संदर्भ में श्री सैयद इम्तियाज जलील जी द्वारा श्रम और रोजगार मंत्री जी से जो सवाल पूछे गए हैं तो उसके बारे में अभी हम इस वीडियो में जानकारी लेने वाले हैं। तो जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं कि यहाँ पर जो सवाल पूछे गए हैं, क्या ईपीएफओ ब्याज कमाने के लिए विभिन्न कंपनियों में अपनी निधि का निवेश करता है और यदि हाँ तो ऐसे निवेश के लिए कौन सी प्रक्रिया अपनाई जाती है? क्या हाल ही में विशेषकर उत्तर प्रदेश में ऐसी निधि के निवेश के संबंध में कुछ घोटाले सरकार के ध्यान में आए हैं और यदि हाँ तो इसके संदर्भ में क्या ब्यौरा है? राज्य सरकार और ईपीएफओ के कितने अधिकारी इस घोटाले में लिप्त पाए गए हैं? क्या सरकार ने इनकी छानबीन की है और यदि हाँ तो इसका परिणाम क्या है और इस सिलसिले में कितने व्यक्ति गिरफ्तार किए गए हैं तथा उनके विरुद्ध क्या कार्रवाई की गई है? सरकार द्वारा भविष्य में ऐसे घोटालों को रोकने के लिए क्या कदम उठाए गए हैं? तो इन्हीं सभी सवालों के जवाब में श्रम और रोजगार राज्य मंत्री स्वतंत्र प्रभार श्री संतोष कुमार गंगवार जी द्वारा जो जवाब दिया गया है वो इस प्रकार है। कर्मचारी भविष्य निधि संगठन सरकार द्वारा अधिसूचित निवेश स्वरूप के अनुसार अपनी निधि का निवेश कर रहा है। उसके बाद यहाँ पर ख से लेकर ड तक जो सवाल पूछे गए थे तो उसके जवाब में कहा है, कर्मचारी भविष्य निधि एवं प्रकीर्ण उपबंध अधिनियम उन्नीस सौ बावन के अंतर्गत शामिल किसी भी न्यास द्वारा प्रबंध की गई किसी भी निधि के संबंध में ऐसा कोई घोटाला नहीं है। तो जी हाँ, यहाँ पर इन सवालों के जवाब में माननीय श्री संतोष कुमार गंगवार जी द्वारा जो जवाब लोकसभा में दिया गया था तो उसी के संदर्भ में अभी मैंने आपको इस वीडियो के माध्यम से जानकारी दी। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिए और दूसरे ईपीएफओ खाता धारकों के साथ भी शेयर कीजिए ताकि इसके बारे में बाकी ईपीएफ सब्सक्राइबर को भी पता चल सके। तो बस आज के इस वीडियो में इसी के बारे में मुझे आपको जानकारी देनी थी। वीडियो अच्छा लगा है तो इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिए और इसी तरह के अपडेट जानने के लिए अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो वीडियो के नीचे जो रेड कलर का बटन है उसे प्रेस करके आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और उसके बाद जो बेल का बटन आएगा उसे भी आप प्रेस कर दीजिए ताकि भविष्य में जो भी अपडेट आए तो आपसे किसी भी तरह से मिस ना हो सके। अगर आप शेयर मार्केट में इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो इसके लिए आपको एक ट्रेडिंग अकाउंट की जरूरत पड़ती है। ट्रेडिंग अकाउंट ओपन करने के लिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने आपके लिए एक लिंक दे के रखा है, उस लिंक पर क्लिक करके अगर आप ट्रेडिंग अकाउंट ओपन करते हैं तो उस ट्रेडिंग अकाउंट ओपनिंग के लिए आपको कोई भी चार्जेस देने की जरूरत नहीं है, साथ में कोई भी एनुअल फी देने की जरूरत नहीं है। और जब भी आप इक्विटी में शेयर खरीदेंगे या फिर बेचेंगे तो उसके ऊपर आपको कोई भी ब्रोकरेज देने की जरूरत नहीं है। अगर मान लीजिए आपने सौ रुपए का कोई शेयर खरीदा और उसे डेढ़ सौ रुपए में बेच दिया तो जो पचास रुपए का फायदा होगा तो वो सीधे आपकी जेब में जाएगा। इसके ऊपर जो है वो आपको कोई भी ब्रोकरेज चार्जेस देने की जरूरत नहीं है, कोई भी यहाँ पर आपको चार्जेस नहीं है। तो इसके लिए अगर आप अकाउंट ओपन करना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने एक लिंक दिया हुआ है, तो उस लिंक पर क्लिक करके आप घर बैठे ऑनलाइन एक डीमैट अकाउंट ओपन कर सकते हैं। तो चलिए अभी वीडियो में आगे बढ़ते हैं।
इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपको कोई सवाल है या फिर कोई कमेंट है तो आप इस वीडियो के नीचे जो कमेंट बॉक्स है वहाँ पे कर सकते हैं। और साथ में दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार विजिट करें तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और जो उसके बाद बेल का आइकॉन आएगा उसे भी आप प्रेस कर दीजिए ताकि मेरे जो आने वाले वीडियोज़ है वो सबसे पहले आपको देखने को मिल सके।